Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, आज आपके साथ जुड़े हैं जी डिस्कशन करने के लिए UGC NET September 2024 re examination के सवालों के ऊपर। ये सवाल वो है जो स्टेटिस्टिक्स से पूछे गए थे आपके Commerce और Management के पेपर के अंदर। आइए फटाफट से इन सवालों पे अपनी चर्चा स्टार्ट करते हैं। उन प्यारे दोस्तों, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं UGC NET Commerce या फिर Management के लिए तो Everstudy Classes के पास आपके लिए डिटेल्ड कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज अवेलेबल हैं Paper 1 और Paper 2 के लिए। अगर आपको केवल प्रैक्टिस करनी है तो आप टेस्ट सीरीज भी चेकआउट कर सकते हो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कोर्स भी अलग से चेकआउट कर सकते हो। इन सभी कोर्सेज की डिटेल्स आपको हमारी ऐप या फिर वेबसाइट पे मिल जाएगी। चलिए तो प्यारे दोस्तों, अभी अगला सवाल हमारे पास है, Which of the following is the standard deviation of first seven, यानी कि 1 to 7 natural numbers। अब देखो, पहले जो नेचुरल नंबर्स है 1 2 7, 1 2 3 4 5 6 7, इनका स्टैंडर्ड डेविएशन आपको निकालना है। आप कैसे भी करना चाहें वैसे कर सकते हैं। आप पूरा स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना चाहें फार्मूला लगा के स्क्रैच से तो निकाल सकते हैं। It's up to you, it's your choice, बस उसमें टाइम थोड़ा ज्यादा लगता है। इसके लिए एक शॉर्टकट फार्मूला भी हमारे पास है जो मैं अभी आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। ये फार्मूला हमारे पास है n square minus one divided by twelve का अंडर रूट। एन हमारे पास है, हमारे कितने नेचुरल नंबर्स हम यहाँ पे ले रहे हैं, तो 7 ले रहे हैं तो एन 7 हो जाएगा। 7 का square minus one divided by twelve, forty nine minus one divided by twelve का अंडर रूट आप करेंगे तो 48 बाई 12 का अंडर रूट, 48 बाई 12 यानी कि 4, 4 का अंडर रूट हमारे पास 2 हो जाएगा। करेक्ट आंसर इतनी आसानी से हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन नंबर 3 का बन गया। चलिए तो प्यारे दोस्तों, अभी अगला सवाल है, मैच करना है लिस्ट 1 और लिस्ट 2 को। और लिस्ट 1 में हमारे पास कुछ शेप्स दे रखी हैं और लिस्ट 2 में दे रखी है जी टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। और यहाँ पे सबसे पहली शेप हमारी जो दे रखी है, ये हमारी जो शेप है वो स्क्यूनेस से जुड़ी हुई है। देखो, दो आपके कर्टोसिस के शेप्स हैं और दो आपके स्क्यूनेस के हैं। ए और डी वाले आपके स्क्यूनेस के हैं। ए वाला क्लियरली हमें यहाँ पे शो कर रहा है कौन सा, नेगेटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन को यहाँ पे शो कर रहा है, और जो डी वाला है वो पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन को यहाँ पे शो कर रहा है। और अगर हम बी की बात करें तो ये बी जो है हमारे पास यहाँ पे एक लेप्टोकर्टिक डिस्ट्रीब्यूशन को शो कर रहा है, ये कर्टोसिस से जुड़ा हुआ है। और सी हमारे पास जो है एक प्लेट्यू की तरह है, प्लेटिकर्टिक डिस्ट्रीब्यूशन को यहाँ पे शो कर रहा है। तो करेक्ट मैचिंग हमारे पास ऑप्शन नंबर 1 की बन गई, ऑप्शन 1 आंसर यहाँ पे हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पे हमारे पास सवाल है, a person applies for a loan of rupees 1 lakh. The bank informed him that over the years it had received 2920 loan applications per year and probability of approval was on an average 0.85. The applicant wants to know the average number of loans approved per year by the bank. What can be that number? अब देखो यहाँ पे 1 लाख रुपए का कुछ लेना देना नहीं है, 2920 एप्लीकेशंस आती हैं और प्रोबेबिलिटी 0.85 की है, वो अप्रूव हो जाती है। तो इनमें से 0.85 85% अप्रूव होंगी। आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे 0.85 से 2482, ऑप्शन नंबर 4 का जो आपका आंसर है वो निकल कर आ जाएगा। पूरा मल्टीप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है, आपको अंदाजे से ही पता लग जाएगा कि 2482 आंसर यहाँ पे आपका होना चाहिए। चलिए, तो यहाँ पे अब सवाल है हमारे पास, if the two regression lines are 8x minus 10y plus 66 is equal to 0 and 40x minus 18y is equal to 214, then x bar and y bar are respectively. देखो हमारी जो दो रिग्रेशन लाइंस होती है ना, वो जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती हैं वो आपका मीन होता है, x बार y बार आपका वो होता है। तो आप बेसिकली ये जो दो इक्वेशंस आपको दे रखी हैं आप उनको सॉल्व करेंगे, that will give you the point of intersection और वही आपका मीन यहाँ पे होगा। तो आइए फटाफट से कोशिश करते हैं इनको सॉल्व यहाँ पे करने की। देखो जी, पहली इक्वेशन आपको eight x minus ten y plus sixty six दे रखी है और दूसरी में 40x दे रखा है। तो 8x है एक जगह 40x है, अब दोनों को कंपेरेबल बनाने के लिए, एक से दूसरे को घटाने के लिए पहली वाली को भी मल्टीप्लाई बाय 5 मैं कर देता हूं। तो मल्टीप्लाई बाय 5 करता हूं पहली वाली को, तो ये हो गया 40x minus fifty y plus sixty six है, इसको मैं, अ, जो है दूसरी साइड ले जाता हूं। 66 मल्टीप्लाई बाय 5 अगर मैं करूंगा तो 330 होगा और दूसरी साइड ले जाके ये माइनस में हो जाएगा। अब इन दोनों को, दो इक्वेशंस मेरे पास जो बनी है इनको मा-, माइनस करूंगा तो 40x minus 40x हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया और ये भी माइनस माइनस प्लस हो गया। इसे मैं सॉल्व करूंगा तो मेरा y की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो अगर मेरी y की वैल्यू यहाँ पे क्या निकल कर आएगी, ये मेरे पास 50 माइनस 18, 50 माइनस 18 कितना होगा जी, 32y होगा, और ये 330 प्लस 214 ये बन गया 544, 544 बन गया ना। तो 544 डिवाइडेड बाय 32, यहाँ पे इसको कुछ हद तक हमें सॉल्व करना पड़ेगा तो आंसर हमारा बनेगा। तो सबसे पहले तो ये मेरे को लग रहा है सीधा सीधा 8 से ही काटता हूँ, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, और फिर हमारे पास जो है यहाँ पे 64 बचा, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, और 68 को डिवाइडेड बाय 4 अगर मैं करूंगा तो ये मेरे पास यहाँ पे कितना निकल कर आ जाएगा जी, y की वैल्यू जो है मेरे पास 17 निकल कर आ जाएगी। Y की वैल्यू 17 आ गई, अब किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, पहली वाली में पुट कर देते हैं यहाँ पे y को 17, तो ये हो गया eight x minus ten into seventeen यानी कि one seventy plus sixty six is equal to zero. तो यानी कि मैं इसे कैसे लिख सकता हूँ, eight x one seventy minus sixty six मेरे पास कितना होगा जी, ये हो जाएगा 104, है ना। तो x को मैं निकाल सकता हूँ 104 डिवाइडेड बाय 8, एट वन ज़ा एट, ये आ गया 13, 13 हो गया, 13 और 17 यानी कि ऑप्शन नंबर 4 का आंसर बनेगा। देखो यहाँ पे कुछ नहीं है, आपको बस ये लीनियर इक्वेशन जो यहाँ पे बनी हुई है दो, आपको उनको सॉल्व करना आना चाहिए। अगर आप लीनियर इक्वेशन सॉल्व करना जानते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं जानते तो आपकी 10th क्लास की बुक दोबारा उठाकर देखना मैथ्स की, उसे देखकर आपको समझ में आ जाएगा क्या तिकड़म आप लगाते हो इन इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए।
चलिए तो प्यारे दोस्तों अगला सवाल हमारे पास है, from the following identify the measures of dispersion. तो डिस्पर्शन के मेजर्स आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करने हैं जी। तो डिस्पर्शन बेसिकली आपको बताता है कि आपका जो डाटा सेट की वैल्यूज हैं वो आपका जो सेंट्रल वैल्यू है उससे कितनी ज्यादा दूर है, कितनी डिस्पर्स्ड है। और मीन डेविएशन आपका यहाँ पे डिस्पर्शन में आएगा, रेंज आएगा, और यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा, कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आएगा। कोरिलेशन यहाँ पे नहीं आता है। तो ए, बी, सी और डी यानी कि ऑप्शन 4 का आंसर यहाँ पे हमारा सीधा-सीधा बन जाएगा।
Coming to the next question, the distribution of data which has a long left tail is known as. तो देखो जी, अगर आपके डाटा के अंदर लेफ्ट टेल लंबी है, तो अगर आपका कुछ इस तरीके से बन रहा है कि लेफ्ट वाली टेल जो है वो आपकी लंबी है, इसे बोला जाता है नेगेटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन। ऑप्शंस अगर हम देखें positively skewed, negatively skewed, symmetrical या फिर मेसोकर्टिक डिस्ट्रीब्यूशन के ऑप्शंस हैं। और यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर बनने वाला है that is going to be option number 2, negatively skewed distribution.
चलिए तो प्यारे दोस्तों यहाँ पे हमारे पास सवाल है मैचिंग का, लिस्ट 1 लिस्ट 2 दे दी गई है और यहाँ पे टर्म्स आपकी प्रोबेबिलिटी से जुड़ी हुई हैं। और सबसे पहले दिया गया joint occurrence of the events. Joint occurrence of the events को आप किससे मैच यहाँ पे करेंगे? देखो जॉइंट अकरेंस का मतलब है आपकी दो इवेंट्स एक साथ अकर कर रही हैं। आपने डेक ऑफ कार्ड्स में से दो कार्ड्स निकाले और हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी बताओ कि एक किंग है और दूसरा क्वीन है, तो दो इवेंट्स एक साथ आ गई, इसे यहाँ पे कंपाउंड इवेंट का नाम दिया जाता है। इसके बाद outcome of an experiment consisting of all the possible events, तो यहाँ पे सारी पॉसिबल इवेंट्स अगर आपकी आ जाएँगी तो इसे कलेक्टिव एग्जॉस्टिव इवेंट्स बोला जाएगा। जैसे जब आप डाइस उछालते हैं तो उसमें 1 2 3 4 5 6 में से कुछ भी आएगा, इसके अलावा कुछ और नहीं आ सकता, तो they are collectively exhaustive. One of the events can not be expected to occur in preference over the other. तो यहाँ पे आपकी एक इवेंट दूसरे से ज्यादा प्रोबेबिलिटी वाली नहीं है, दूसरे से ज्यादा प्रेफरेंस वाली नहीं है, तो यहाँ पे हमारी जो दोनों इवेंट्स है वो इक्वली लाइकली हो जाएँगी। जैसे आपने कॉइन उछाला तो हेड आने का भी बराबर चांस, टेल आने का भी बराबर chance. The occurrence of one event implies that the other can not occur, तो दिस इज म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कि दोनों में से एक ही अकर करेगा। जैसे आपने हेड अगर कॉइन उछाला, हेड आया तो टेल अकर नहीं कर सकता, दोनों में से एक ही चीज आएगी, तो they are mutually exclusive events. तो हमारी जो यहाँ पे मैचिंग बन रही है वो बन रही है as per option number 1। Coming to the next question, a firm wants to launch a new brand of television and refrigerator. The firm conducted a survey and found that 60% of the households have television, 65% have a refrigerator, and 35% both a television and refrigerator. If the household is randomly selected, what is the probability that household has either a television or a refrigerator? ठीक है, तो हमें क्या निकालना है? Either a television or a refrigerator, ये probability निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? सिंपल फॉर्मूला है, probability television plus probability refrigerator minus probability television and refrigerator. तो ऐड कर दीजिए 0.6 प्लस 0.65 माइनस 0.35, 0.9 निकल कर आ गया। करेक्ट आंसर आसानी से ऑप्शन नंबर 2 का यहाँ पे बन जाएगा।
चलिए तो यहाँ पे सवाल है when the number of trials is large but the probability of success is small, binomial probability distribution can be approximated using. अब देखो ट्रायल्स अगर बहुत ज्यादा और प्रोबेबिलिटी सक्सेस की काफी स्मॉल हो तो यहाँ पे अगर आप बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का इस्तेमाल करना चाह रहे थे तो आप यहाँ पे इसकी जगह पे पॉसॉन डिस्ट्रीब्यूशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अप्रोक्सीमेटली आपको सेम आंसर ही मिल जाएगा क्योंकि सक्सेस की प्रोबेबिलिटी काफी छोटी है और नंबर ऑफ ट्रायल्स बहुत ज्यादा है। करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थ्री का बनेगा। चलिए तो बढ़ते हैं जी अगले सवाल की तरफ, और ये वाला सवाल है which of the following are positional averages. तो इनमें से कौन सी पोजिशनल एवरेजेस हैं? देखो दो तरीके की एवरेजेस हमारे पास होती हैं, एक होती है मैथमेटिकल एवरेजेस जिसकी आप कुछ मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं, और दूसरी होती है पोजिशनल एवरेजेस जो आपके डाटा सेट के अंदर किसी पोजीशन पे एक नंबर आ रहा होता है आप उसे एवरेज बना देते हैं। तो ज्योमेट्रिक मीन, हार्मोनिक मीन और अरिथमेटिक मीन ये आपकी पोजिशनल एवरेजेस नहीं है। मोड, मीडियन और आपके क्वार्टाइल, डिसाइल, परसेंटाइल इन्हें आप पोजिशनल एवरेज की कैटेगरी में डालते हो, और करेक्ट आंसर इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर का बनेगा। चलिए तो अभी यहाँ पे हमारे पास सवाल है which of the following are the properties of regression coefficients. तो रिग्रेशन कॉफिशिएंट्स की कौन सी प्रॉपर्टीज हैं बेसिकली यहाँ पे ये पूछा जा रहा है इस सवाल के अंदर हमसे। तो सबसे पहले कहा जा रहा है r is equal to B Y X into B X Y का अंडर रूट। तो ये वाला बिल्कुल सही है कि अगर आप दोनों रिग्रेशन कॉफिशिएंट्स को मल्टीप्लाई करके अंडर रूट करते हैं या दोनों का ज्योमेट्रिक मीन निकालते हैं, आप बेसिकली ये कह सकते हो, तो आपका कोरिलेशन निकल कर आ जाएगा। Change in origin are not affected, तो चेंज इन ओरिजिन का कोई इफेक्ट नहीं है रिग्रेशन कॉफिशिएंट पे, बट चेंज इन स्केल का इफेक्ट आता है और इसलिए सी वाला हमारा गलत हो जाएगा। If both the regression coefficient have negative sign, correlation coefficient का भी सेम ही होगा, नेगेटिव साइन होगा। दोनों पॉजिटिव तो आपका कोरिलेशन भी पॉजिटिव, दोनों नेगेटिव तो आपका कोरिलेशन भी नेगेटिव। अगर आपका एक रिग्रेशन कॉफिशिएंट ग्रेटर देन वन है तो दूसरा आपका जो रिग्रेशन कॉफिशिएंट है वो यहाँ पे लेस देन वन यहाँ पे होता है, तो ये भी एक प्रॉपर्टी रहती है और इसीलिए करेक्ट आंसर आपका जो यहाँ पे बनेगा वो बनेगा जी ऑप्शन नंबर थ्री का। चलिए तो प्यारे दोस्तों यहाँ पे हमारे पास सवाल है mean of binomial distribution is 40 and standard deviation is 6, what is the value of n? देखो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का जो मीन होता है इट इज np, ये हमें 40 दे रखा है, और जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है वो होता है npq का अंडर रूट जो कि हमें 6 दे रखा है। यहाँ पर q को हम लिख सकते हैं 1 माइनस पी और यहाँ पे इसे 36 के बराबर हम बना सकते हैं, अंडर रूट दूसरी साइड पे जाके स्क्वायर रूट हो जाएगा। और यहाँ पे अभी हमें निकालना है n का वैल्यू, और n के वैल्यू के लिए हमें p का वैल्यू पता लग जाए तो हम n का वैल्यू भी यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो p का वैल्यू निकालने के लिए क्या चीज हम यहाँ पे कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं। तो ये दो इक्वेशंस हमारे पास हैं, अभी क्या करते हैं दोनों को आपस में डिवाइड करते हैं और उससे मुझे लगता है कि p का वैल्यू पता लग जाएगा। तो np 1 minus p divided by np, ये इज इक्वल टू थर्टी सिक्स है और नीचे आ जाएगा 40, दोनों को आपस में डिवाइड किया और ये मेरे पास जो है क्या निकल कर आ गया, ये मेरे पास निकल कर आ गया nine by ten, one minus P is equal to nine by ten आ गया। तो पी की वैल्यू तो प्यारे दोस्तों वन बाई टेन या फिर पॉइंट वन निकल कर आ जाएगी। अगर पी की वैल्यू पॉइंट वन है, इस इक्वेशन में पुट करते हैं पी की value n into point one is equal to forty, तो एन की वैल्यू हो गई 40 डिवाइडेड बाय पॉइंट वन या फिर 400। आंसर हमारा ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे बन जाएगा। तो सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, आंसर ऑप्शन 3 आपका यहाँ पे बन जाएगा। प्यारे दोस्तों, ये थी जी आज की हमारी चर्चा UGC NET री एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर। उम्मीद करता हूं आपको आज के सेशन से जरूर कुछ नया सीखने को मिला होगा और इस वीडियो को लाइक तो आपने ऑलरेडी कर ही दिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, till then good bye, take care, all the best.